खबर पानीपत से है, जहां एक निजी अस्पताल में एक बड़ी लापरवाही सामने आई है और लापरवाही का जो फल था या जो नतीजा था वो एक नवजात शिशु को अपनी जान से हाथ धोकर चुकाना पड़ा है। दो दिन के नवजात की मौत हो गई। दरअसल अस्पताल में भर्ती एक मां के पास से कुछ आवारा कुत्ते नवजात को उठाकर ले गए। पीड़ित महिला पच्चीस जून को डिलीवरी के लिए एडमिट हुई थी। बच्चे का शव क्षत विक्षत हालत में मिला है। घटना के वक्त दादी और ताई ने बच्चे को दूध पिलाने के लिए फर्श पर लिटा रखा था। रात ढाई बजे के करीब जब परिजनों की आंख खुली तो बच्चा गायब था। ढूंढने पर बच्चा अस्पताल के बाहर कुत्ते के मुंह में बरामद हुआ।
अपनी दादी के पास लेटा हुआ था रात को, उसको वहाँ हॉस्पिटल से कुत्ते उठा के ले गए, वो एक कुत्ता।
हाँ। अच्छा अच्छा।
हाँ जी, सब हॉस्पिटल के बाहर।
शव कहाँ मिला सर? बाहर मिला।
हाँ जी,
तो कहाँ का परिवार है सर ये?
ये खरमाण का है, यू पी कराना के पास।
यूपी। अच्छा, तो ये पानीपत में पहुंचे थे सर?
ये पानीपत में उसका इलाज कराने के लिए पहुँचे थे।
यमुनानगर में एंटी नारकोटिक्स सेल के हाथ बड़ी कामयाबी लगी है। गांजा तस्कर को गिरफ्तार किया गया है। आपको बताएं कि विदेश से आए दो युवकों को एंटी नारकोटिक्स सेल ने गिरफ्तार किया है और उनके पास से एक सौ पचास ग्राम डेढ़ सौ ग्राम स्मैक बरामद किया है। ये लोग उन दिनों यमुनानगर के पौश इलाके हुड्डा सेक्टर सत्रह में रहकर स्मैक की तस्करी कर रहे थे। पुलिस को अनुमान है कि इन लोगों के तार विदेश से जुड़े हो सकते हैं।
देखिए, ये दो लड़के हैं जो विदेश में रहते थे पहले। एक, एक लड़का इसमें इंग्लैंड रह के आया पाँच साल और एक बहरीन रह के आया है। तो वहाँ पे इनको नशे की आदत पड़ गई थी और यहाँ पे जब ये अपने देश में आए तो यहाँ इन्होंने इसको व्यापार बना लिया और कल हमने इनको रंगे हाथों पकड़ा है और इनसे कल डेढ़ सौ ग्राम स्मैक इन दोनों के कब्जे से पोजीशन से हमें मिली है। एक के कब्जे से सौ ग्राम के लगभग और एक के कब्जे से पचास ग्राम के लगभग हमें हीरोइन बरामद हुई है।
जींद के डाक खाने में फर्जी हस्ताक्षर करके हजारों के गबन का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि डाकघर के इक्कीस लोगों के खाते से ग्यारह लाख रुपए निकाले जाने का ये सनसनीखेज मामला है। इस मामले में बी पी ओ और ए सी पी पर केस भी दर्ज हो गया है। मामला इटल कला गांव का है। आरोप है कि लोग बी पी ओ पर भरोसा करके अपना पासबुक तक उनको दे देते थे, जिसके बाद डाकखाने के बी पी ओ और ए सी पी मिलकर ग्रामीणों के फर्जी फर्जी हस्ताक्षर करवाते थे और इक्कीस खातों से इस तरह उन्होंने ग्यारह लाख रुपए निकलवा लिए। पुलिस ने राजपुरा भैण के बी पी ओ और ए सी पी के खिलाफ इस मामले में केस दर्ज कर लिया है।
संजय कुमार निवासी गांव दरियावाला द्वारा पोस्ट ऑफिस के कर्मचारियों द्वारा ग्रामीण लोगों ने जो पोस्ट ऑफिस में पैसे जमा कराते हैं उनके पैसे हड़पने के आरोप के बारे में मार्च दो हज़ार बाईस में दरखास्त दी थी, जिसकी जांच आर्थिक अपराध शाखा जींद द्वारा की गई है। ए डी ए की राय लेने उपरांत एफ I R दर्ज की गई है, जिसकी।